Good morning children, in our previous class we studied about Vyanjan, that is from Ka se Gyan tak. हमने revision किया था. I hope you all know how to read and write all the Vyanjan. In today's class we are going to learn दो अक्छर वाले शब्द. But first of all, what is the meaning of शब्द? शब्द किसे कहते हैं? दो या दो से ज़्यादा व्यांजन को लेकर शब्द बनता है, जिसका कोई अर्थ होता है. Okay children, अभी हम व्यांजन को जोड़ कर शब्द बनाएंगे. शब्द मिन्स words, ओके, इंग्लिस में हम उसको words कहते हैं. और हिंदी में शब्द कहते हैं. ओके, तो ये जो cards आप देख रहे हैं, इसमें क्या है? मैंबने व्यांजन को लिखे हैं. अभी आपको मैंबने बताया कि शब्द का एक meaning होना बहुत जरूरी है, उसमें से कुछ अर्थ निकलना बहुत जरूरी है. ओके, तो देखें, अभी हम शब्द कैसे बनता है. ये कौन सा व्यांजन है? ये व्यांजन क है. ओके, और अगर हम क में, व्यांजन क में, व्यांजन क को जोड़ेंगे. ओके, क और ग का अगर हम जोड़के लिखेंगे, तो हम इसको क्या reading करेंगे? कग. का और ग का अगर हम जोड़के लिखेंगे, तो हम इसको पढ़ेंगे कग. कग का कोई मतलब निकल रहा है क्या? नहीं. इसका कोई भी मीनिंग नहीं है. तो अगर हम ये दो व्यांजन को जोड़के लिखते भी हैं, तो ये एक शब्द नहीं है. अगर हम ग की जगह पर व्यांजन प, प जोड़के लिखेंगे, तो हम इसको क्या रिडिंग करेंगे अभी? कप, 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 आप सब दूद भीते हैं ना कप में? तो इसका अर्थ निकल रहा है, इसका मिनिंग निकल रहा है, तो ये एक शब्द है, कप, कप, आप, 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 आप व्यांजन फा के साथ हम व्यांजन ल को जोड के लिखेंगे तो ये क्या पढ़ेंगे हम फा ल फल फा ल फल अगर यहां से हम फा को लिखा लेंगे और फा की जगा पे हम न लिखेंगे न और ल को जोड के लिखेंगे तो हम इसको क्या पढ़ेंगे न ल नल तो जिस भी व्यंजन को जोड़ के हम लिखते हैं और उसका अगर कुछ अर्थ निकलता है तो हम उसको कहते हैं शब्द ओके अभी हम क्या करेंगे दो अक्छर वाले शब्दों को पिक्चर के साथ रीडिंग करेंगे न ल नल ज ग जग ज ल को पानी भी कहा जाता है इन इंग्लिश वाटर ग ज गज हाथी ग ज गज छ त छत छ त छत इन इंग्लिश रूफ ओके चिल्रेंगे अव इस ताम तो दो दो हम वर्क ओके टेक आट यूर हिंधी नोट्बूक the pictures or you can stick the pictures also okay a picture draw भी कर सकते हैं और आप picture stick भी कर सकते हैं and the first picture is yes it is a jug तो हम यह पे लिखेंगे जग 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 आपको किनी पा लिखनी है आपको two times लिखनी है okay and which picture is this yes न ल ल ल न ल ल ल ल okay next one is फा ल ल ल ल ल ल ल ल ल okay नेक्स्ट पिक्चर च त छत चत ओके यहाँ पे आप क्या दिख रहे हैे ग्लास है, ग्लास में क्या है? वाटर है, राइट? और वाटर को हम हिंदी में क्या कहते हैं? जल कहते हैं हमने अब भी पढ़ा था ना? जल तो हम यहाँ पे लिखेंगे गजल and the next one is गज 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 ओके आपको two times लिखनी है do your work nicely, neatly with good handwriting okay children and read all the words once again bye-bye, thank you